Hi friend, technical SHIRAJI YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस video में हम सीखेंगे कि किस प्रकार से अपनी मोबाइल में सेव फाइल को अपने पीसी या कंप्यूटर पर हम शेयर कर सकते हैं या सेंड कर सकते हैं, और किस प्रकार से हम अपने लैपटॉप की फाइल को अपने मोबाइल पर सेंड कर सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। उसके लिए आपको आ जाना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर और सबसे पहले आपको अपने इंटरनेट को कर देना है ऑन। इंटरनेट ऑन करने के बाद उसके बाद प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको टाइप करना है share me. Share me apps को अपने मोबाइल में आपको करना है इंस्टॉल। मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल है तो मैं कर देता हूँ ओपन। ओपन करने के बाद आपको ये साइड में ये तीन डंडे दिखाई दे रहे होंगे, यहाँ पर करना है आपको टच। जैसे ही टच करोगे यहाँ पे लिखा आएगा शेयर टू पीसी। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे अभी यहाँ पे अभी यहाँ को आपको कोई भी कनेक्टिविटी नहीं दिखाई देगी, ठीक है। इस कनेक्टिविटी को ओपन करने के लिए सबसे पहले अपने मोबाइल का जो हॉटस्पॉट है उसे कर देना ओपन। उसके लिए आपको जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको अपने पोर्टेबल हॉटस्पॉट को कर देना है ऑन। उसके बाद अपने मोबाइल के वाईफाई को भी कर देना है ऑन, वाईफाई को भी कर देना है ऑन। दोनों चीज़ ऑन करने के बाद अब चल, चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर। तो हम आ गए कंप्यूटर की स्क्रीन पर। आने के बाद सबसे पहले अपने पीसी को कनेक्ट करना है। जैसे वाईफाई ऑन कर दिया हमने, वाईफाई ऑन करने के बाद हमें अपने मोबाइल से कनेक्ट करना है। तो हमारा मोबाइल है रेडमी 11 प्राइम, इसे हमें यहाँ से कनेक्ट कर देना है सबसे पहले। तो हमारा ये मोबाइल से कनेक्ट हो गया। अपने मोबाइल का जो डाटा है उसे ऑन कर लेना है ताकि हमारे जो, जो हमारे लैपटॉप का हॉटस्पॉट है वो ऑन हो सके। उसके बाद हमें मोबाइल का ये मोबाइल हॉटस्पॉट है अपने पीसी का, इसे कर देना ऑन। ये ऑन करने के लिए अपने जो मोबाइल का जो डाटा है उसे ऑन कर लेना ताकि हमारे जो पीसी या लैपटॉप का हॉटस्पॉट ऑन हो चुके हो सके। अब आ जाना हमें मोबाइल की स्क्रीन पर। यहाँ जाना हमें वाईफाई पे। वाईफाई पे हमें अपने इसको कनेक्ट कर लेना अपने लैपटॉप से। अब कनेक्ट हो गया। अब चलते हैं अपनी ऐप्स पर। तो ऐप्स पर आने के बाद अब हमारा आ रहा है स्टार्ट। जहाँ ये स्टार्ट है यहाँ कर देना हमें क्लिक। क्लिक करने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन आते हैं, एक पोर्टेबल जो कि है नॉट सिक्योर और एक है पासवर्ड प्रोटेक्टेड। आपकी मर्जी है कि आप कौन सा सेलेक्ट करते हो, दोनों सेलेक्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो मैं कर देता हूँ पोर्टेबल नॉट सिक्योर वाला। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ कर देना ओके। ओके करने के बाद अब मुझे एसडी कार्ड को शेयर करना है या इंटरनल स्टोरेज को। तो मुझे जो फाइल शेयर करनी है वो एसडी कार्ड की शेयर करनी है, तो मैं एसडी कार्ड पर कर देता हूँ क्लिक। हमारे पास अभी आ गया एक यूआरएल।
जो लिखी हुई एफ टी पी दो बिंदी, इसको हमें अपने लैपटॉप या कंप्यूटर पे हमें टाइप करना है। तो चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। सबसे पहले हमें जाना है अपने माई कंप्यूटर या दिस पीसी पर। यहाँ करना है इसे ओपन। ओपन करने के बाद आपको ये ऊपर एक बार दिखाई दे रहा होगा जहाँ लिख रहा होगा दिस पीसी. अब इस जो हमने देखा था हमारे मोबाइल में एफ टी पी, इसे टाइप करना है। जैसे जैसा जैसा लिख रहा था हमें ऐसा ही टाइप करना है। तो एफ टी पी, उसके बाद डबल बिंदी थी, डबल स्लैश वन नाइन टू, फिर डोटा वन सिक्स एट, फिर डॉट वन थ्री सेवन, फिर डॉट टू फोर थ्री, उसके बाद डबल बिंदी थी, फिर टू वन टू वन, उसके बाद कर देना हम एंटर। तो हमारी जो एस डी कार्ड है हमारे पीसी से कनेक्ट हो गई, मतलब शेयर हो गई। अब मुझे यहाँ से कोई सी भी फाइल को शेयर करना हो मैं कर सकता हूँ बहुत ही आराम से। जैसे मुझे कोई भी सॉन्ग, जैसे ये सॉन्ग है, इसे अपने कंप्यूटर में करना तो यहाँ से उठाना है, यहाँ से करना है कॉपी। कॉपी करने के बाद हमें आराम से अपने पीसी में कर दे कर सकते हैं अब पेस्ट। जैसे मैंने पेस्ट कर दिया, देखो आराम से पेस्ट हो गई। ये विदाउट इंटरनेट चल रहा है, भले ही मेरा डाटा ऑन है लेकिन ये विदाउट इंटरनेट कनेक्ट है। ये जो फाइल शेयर हो रही है विदाउट इंटरनेट शेयर हो रही है। इसी प्रकार से मैं कंप्यूटर की फ़ाइल को भी अपने मोबाइल में शेयर कर सकता हूँ। कैसे? जैसे मुझे कोई फ़ाइल ये शेयर करनी है, यहाँ से मैंने कॉपी करी, कॉपी करने के बाद मैं गया अपने मोबाइल की शेयर, उसमें मैंने ये कर दी पेस्ट। ये मेरी एसडी कार्ड में हो गई पेस्ट, ठीक है। तो इस प्रकार से अपने मोबाइल की फ़ाइल को अपने लैपटॉप में शेयर कर सकते हो और लैपटॉप की फ़ाइल को अपने मोबाइल में शेयर कर सकते हो बड़ी आसानी से विदाउट इंटरनेट। तो शेयर मी एक बहुत बेहतरीन ऐप्स है, बहुत ही अच्छा ऐप्स लगा मुझको। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you, धन्यवाद।